नमस्कार दोस्तों, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम ASMs के बारे में इन डिटेल एक्सप्लेन करेंगे। ASM क्या होता है? Algorithmic state machines. ये आपके सीक्वेंशियल जो मशीन है उसी से रिलेटेड है। यहाँ आपको पता लगेगा कि हम ASM क्यों स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं एक एग्जांपल लेना चाहता हूँ। मान लीजिए ये जो बॉक्स है ये आपका कोई सीक्वेंशियल मशीन है, और अगर इस सीक्वेंशियल मशीन में बहुत सारे सीक्वेंशियल सर्किट्स इंक्लूडेड हैं और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कोई फॉल्ट आ जाए या कहीं से कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो हम डेफिनेटली हर एक पॉइंट पे जाने की बजाय कुछ एक ऐसी स्टडी करेंगे इसकी ताकि हमें वो फॉल्ट तुरंत पता लग जाए और उस फॉल्ट को हम तुरंत करेक्ट भी करा सकें। तो दोस्तों, इस तरीके को समझने के लिए हमें ASM charts की स्टडी करनी पड़ती है। यानी जो ASM charts होते हैं वो फाइनली आपके जो हार्डवेयर होंगे उसमें अगर कोई प्रॉब्लम मिलती है तो उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फ्यू स्टेप्स को फॉलो करके हम निकाल सकते हैं और अपना कीमती टाइम भी बचा सकते हैं। तो कायदे से जो ASM है, सीक्वेंशियल मशीन्स का जो एक एल्गोरिथमिक फ्लो है, वो आपका एक चार्ट्स के तरफ से होता है। तो ये आपका एक फ्लो चार्ट्स ही होता है जिसमें आपके जो, अ, सीक्वेंस हैं वो प्रॉपरली स्पेसिफाइड होती हैं और उसमें हमारा पूरा का पूरा प्रोसीजरल स्टेप एक्सप्लेन किया जाता है और प्रॉपर डिसीजन ले सकते हैं इन पूरे स्टेप्स को फॉलो करके कि एग्जैक्टली किस पॉइंट पे प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम को हम किस टाइप से सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब इसके बाद हम मोटा-मोटा ये समझ आ चुका है कि जो हमारा Algorithmic State Machines है यानी सीक्वेंशियल मशीन्स काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती हैं। वहाँ के किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको हम स्पेसिफिकली कैसे उसको सोल्व कर सकते हैं with a quick short period of time. तो वो जो एक प्रॉपर फ्लो होगा किसी भी मशीन के बिहेवियर को अंडरस्टैंड करने के लिए, उसे हम ASM charts कहते हैं। सो नॉर्मली हम इसको फ्लो चार्ट्स भी बोल देते हैं। ये आपका जो हार्ड, हार्डवेयर एल्गोरिथम्स हैं उसका फ्लो चार्ट होता है। अब इसमें क्या है, इससे पहले हमने कॉन्सेप्ट स्टडी किया था स्टेट टेबल्स का। या कई बार क्या होता है कि हमारी जो सीक्वेंशियल मशीन है उसमें बहुत सारी इनपुट्स होती हैं, जिसकी वजह से स्टेट टेबल इतना कॉम्प्लेक्स बन जाता है कि स्टेट टेबल में रही इंफॉर्मेशंस को हम तुरंत नहीं समझ पाते हैं। तो हमने क्या देखा कि अगर हम बहुत कॉम्प्लेक्स सीक्वेंशियल मशीन अगर है, अगर उसके इंडिविजुअल सेक्शंस को फ्लो चार्ट्स में रिप्रेजेंट कराएँ तो हमें तुरंत पता लग जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ है और उसको हम कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों, इसीलिए हम ASM charts को स्टडी करते हैं। When we have a large number of inputs तो हमारे लिए स्टेट टेबल को अंडरस्टैंड करना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं जो हमारे ASM हैं, इसमें मेनली कौन-कौन से एलिमेंट आपके रहते हैं। तो पहला एलिमेंट है दोस्तों State Box. अभी एक एक करके मैं यहाँ एक्सप्लेन जरूर करूँगा कि State Box होता क्या है।
दूसरा है दोस्तों आपका डिसीजन बॉक्स, और जो थर्ड एलिमेंट है वो है आपका कंडीशनल बॉक्स। एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं कि जो आपके ASM Charts होते हैं उसमें मल्टीपल नंबर ऑफ ब्लॉक्स होते हैं, लेकिन हर ब्लॉक में ये तीन एलिमेंट आपको ज़रूर मिलेंगे। तो यानी the, uh, collection of all three element will be known as block. तो ये आपका एक ब्लॉक हो गया है। तो जो सीक्वेंशियल मशीन है वो बहुत कॉम्प्लेक्स होती है, तो हो सकता है उस सीक्वेंशियल मशीन के मल्टीपल नंबर ऑफ ब्लॉक्स हों, लेकिन हर ब्लॉक के अंदर ये तीन एलिमेंट आपको हमेशा मिलेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तीन एलिमेंट हैं these are acting like a building block of ASM charts. तो अब दोस्तों अब इसको हम स्टेट जो बॉक्स है इसको इंडिविजुअल स्टडी करेंगे कि ये है क्या। नाम से पता लगता है State Box का मतलब जो सीक्वेंशियल मशीन उसमें कितनी सारी स्टेट्स होंगी, जितनी स्टेट्स होंगी उन स्टेट्स को आप State Box से रिप्रेजेंट करोगे, और State Box आपकी हमेशा एक रेक्टेंगुलर शेप की आपको दिखानी होगी। ठीक है, अब ये जैसे है ये आपका एक रेक्टेंगुलर शेप का बॉक्स है, इसको हम State Box कहते हैं। दोस्तों State Box के टॉप लेफ्ट साइड हमेशा उस स्टेट का नाम लिखा होता है, और State Box के टॉप राइट साइड आपका उस स्टेट को अगर आपने किसी बाइनरी, अ, नंबर से या बाइनरी बिट से असाइन कर रखा है तो वो बाइनरी कोड यहाँ पे लिखना होता है। मान लीजिए आपके 5 नंबर ऑफ स्टेट्स हैं किसी सीक्वेंशियल मशीन में, तो यहाँ आपको 5 नंबर ऑफ रेक्टेंगल बॉक्स बनाने होंगे और हर रेक्टेंगल बॉक्स आपका एक अलग इंडिविजुअल स्टेट्स को रिप्रेजेंट करेगा, और यहाँ पे उन स्टेट्स के नाम लिखोगे और यहाँ पे उनके बाइनरी कोड्स लिखोगे। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे डिसीजन बॉक्स की। डिसीजन बॉक्स आपका क्या है? अगर आपको पता है कि जो सीक्वेंशियल मशीन है उसकी आउटपुट किसी ना किसी तरीके से इनपुट पे डिपेंड करती है। अब इनपुट अगर सिंगल बिट है तो डेफिनेटली क्या होगा, एक ऐसा डिसीजन यहाँ पे कंडीशन मेंशन करोगे और इस कंडीशंस में अगर जीरो है यानी वो कंडीशन फॉल्स है तो इस अकॉर्डिंगली सर्किट्स को आगे बढ़ाओगे, अगर वो कंडीशन ट्रू है तो अकॉर्डिंगली सर्किट्स आगे बढ़ जाएगा। डिसीजन बॉक्स का ये ध्यान रखना कि ये हमेशा डायमंड शेप का होता है, ठीक है। और डिसीजन बॉक्स में हमेशा दो पाथ होंगे एग्जिट पाथ, एक होगा जो जीरो से लीड करेगा, एक होगा जो हाई लॉजिक से लीड करेगा। लेकिन अगर दोस्तों आपके पास input multiple number of bits में है, मान लीजिए दो बिट का आपका इनपुट है तो उसके चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, zero zero, zero one, one zero and one one. तो उस बेसिस पे डिसीजन बॉक्स आपके एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं या डिसीजन बॉक्स आपका एक भी हो सकता है। अगर इनपुट कंडीशन सिंगल बिट की है तो डेफिनेटली यहाँ क्या करेंगे, इनपुट जब जीरो है तो अकॉर्डिंगली आगे बढ़ाएंगे और वन है तो अकॉर्डिंगली। लेकिन input multiple number of bits में है तो ऐसे कंडीशनल बॉक्स, अ, सॉरी ऐसे डिसीजन बॉक्स जो डायमंड शेप में है वो आपके एक से ज़्यादा हो सकते हैं।
थर्ड जो है दोस्तों वो है आपका कंडीशनल बॉक्स। कंडीशनल बॉक्स का मतलब ये बॉक्स ऑलमोस्ट आपका स्टेट बॉक्स जैसा ही दिखता है, लेकिन इस कॉर्नर पे हमेशा क्या होगा, राउंड शेप बनी होगी, यानी राउंडेड कॉर्नर्स होते हैं और ओवल शेप्ड का ये दिखता है। कंडीशनल बॉक्स का मतलब है कि जो आपने स्टेट ली उन स्टेट्स पे आपने जो डिसीजन लगाया या इनपुट्स की कंडीशन रखी, उसके बाद फाइनली जो आपको आउटपुट मिलती है वो आउटपुट आप इस टाइप के बॉक्स से रिप्रेजेंट करा देते हो। तो दोस्तों ये था Algorithmic State Machines. ये आपके some sort of flow charts ही होते हैं और ये फ्लो चार्ट्स स्टडी करके हम ये पता लगा लेते हैं कि जो कॉम्प्लेक्स सीक्वेंशियल मशीन है उसमें कहाँ प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन क्विकली कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे आने वाले वीडियोस में ASM Charts के बेसिस पे किस टाइप के न्यूमेरिकल आपसे पूछे जाते हैं और कैसे आपको वो डिज़ाइन करना है, उनकी प्रॉब्लम्स को हम डिस्कस करेंगे। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video. दोस्तों यहाँ एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट ज़रूर है कि मैंने R K Classes के नाम से ही अपना एक टेलीग्राम चैनल बना रखा है, जहां आप किसी भी सब्जेक्ट के PDF notes easily download कर सकते हो। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है वो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखें और मेरी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमेशा मेरे टेलीग्राम चैनल्स का लिंक ज़रूर मिलेगा। So thank you so much for watching this video.